नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो S S C M T S दो हज़ार इक्कीस बाईस के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। जैसा कि आपको पता है कि आपका टीयर वन का रिजल्ट आ चुका है। आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि इतने मार्क्स हैं, कितने नंबर चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए, कितना कट ऑफ इंक्रीज होगा आपका, तो उसके रिगार्डिंग ये काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए वीडियो होने वाला है। यहाँ पे हम बात करेंगे कि normalisation आपका किस तरीके से हुआ, कितने स्टूडेंट के मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज हुए। ढेर सारे स्टूडेंट के स्कोर कार्ड मेरे पास हैं, तो जाहिर सी बात है वो अलग अलग शिफ्ट के होंगे। तो यहाँ से आपको एक क्लियर कट पता चल जाएगा कि कितना ओवरऑल इंक्रीज हुआ है मार्क्स स्टूडेंट का, ठीक है, अलग अलग शिफ्ट में। तो इससे कहीं ना कहीं आपको ये अंदाज़ा लग पाएगा कि हाँ, फाइनल जो कट ऑफ है उसमें कितना वेरिएशन आएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो final cutoff इससे ही डिसाइड होगी आपकी। उसके अलावा final cutoff कितना क्या जाएगा उसको हम लोग इस वीडियो के बाद प्रेडिक्ट करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पे आपको ये पता चलेगा कि normalisation आपका कैसा रहा और कितने मार्क्स स्टूडेंट के इंक्रीज हुए, मैक्सिमम मार्क्स कितने इंक्रीज हुए, मिनिमम कितने नंबर इंक्रीज हुए। तो बहुत कुछ आप यहाँ से जानने वाले हैं। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए। उसके अलावा अगर आप M T S descriptive exam को हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो अब आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। अब आपको सेलेक्टेड कंटेंट पे काम करना है। आपके डाउट क्लियर होने चाहिए कि कैसे लेटर लिखना है, कैसे ऐसे लिखना है, लेटर इनफॉर्मल और फॉर्मल लेटर कैसे लिखेंगे, राइटर रिसीवर का एड्रेस नहीं दिया होगा तो कैसे लिखेंगे। उसके अलावा जो सेलेक्टेड ऐसे हैं इनकी आपको प्रैक्टिस करनी है और ज़्यादा ज़्यादा लिखने पे फोकस करना है। तो अगर आप इस एग्ज़ाम को हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो हमारा कंप्लीट डिस्क्रिप्टिव कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वादे के साथ कह सकता हूं कि हंड्रेड परसेंट इस एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई करने वाले हैं। तो अगर आपको इस कोर्स को ज्वाइन करना है तो करना क्या है, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पर्सनल स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन है वो मैंने हाइड कर दी है, तो आप लोग देख पा रहे होंगे इस स्टूडेंट के जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर हैं, टोटल हम लोग सेक्शन वाइज पे बात नहीं करेंगे, यहाँ पे मतलब ओवरऑल देखेंगे कि मतलब जो स्कोर बना वो कितना था और नॉर्मलाइज्ड स्कोर है वो कितना है। तो उन्यासी इनका राइट स्कोर बना और पचासी हो गया, यानी कि आप लोग देख पा रहे होंगे छह पॉइंट दो आठ का यहाँ पे इंक्रीजमेंट देखने को मिला, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसके आप लोग देख पा रहे होंगे उन्यासी पॉइंट दो पाँच मार्क्स थे और इससे कितना हो गया इक्यासी, यानी कि एक पॉइंट सात पाँच इसके जो मार्क्स हैं वो आपके इंक्रीज हो गए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसका देखते हैं, आप लोग देख पा रहे होंगे इसके जो मार्क्स हैं वो कितने, राइट स्कोर कितना था अस्सी पॉइंट पाँच और कितना हो गया पचासी पॉइंट पचासी पॉइंट वन वन फोर, तो लगभग आपके साढ़े चार नंबर यहाँ पे इंक्रीज हुए इस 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 एस्पिरेंट के। अगला देखते हैं, अगला जो एस्पिरेंट है इसका जो राय स्कोर था वो अस्सी पॉइंट टू फाइव था और हो कितना गया पचासी, यानी कि चार पॉइंट सेवन फाइव इसके मार्क्स इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसके मार्क्स थे आपके इक्यासी पॉइंट फाइव और हो कितने गए पचासी पॉइंट फाइव एट, यानी कि आप लोग देख पा रहे होंगे फाइव मार्क्स इसके, फाइव नहीं फोर मार्क्स यहाँ पे इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे कितने मार्क्स थे पचासी और हो कितने गए नॉर्मलाइज्ड अठासी, यानी कि three point six three marks यहाँ पे इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है, फिर अभी हम लोग बात कर लेंगे कि मैक्सिमम कितना इंक्रीज हुआ। अगला जो एस्पिरेंट है उसके मार्क्स है नॉर्मल राय स्कोर कितना है seventy nine point seven five और इसका स्कोर सेवेंटी नाइन ही है लगभग, ठीक है। तो मतलब उतना ही स्कोर रहा, थोड़ा सा कम ही हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें कोई चेंजेस आपका नहीं हुआ। अगला जो एस्पिरेंट है इसके मार्क्स कितने थे, राय स्कोर कितना था अस्सी और हो कितना गया बयासी पॉइंट फोर एट, यानी कि टू पॉइंट फोर एट यहाँ पे मार्क्स इंक्रीज हो गए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसके मार्क्स आप लोग देख पा रहे होंगे सेवेंटी एट पॉइंट फाइव थे और यहाँ पे भी सेवेंटी एट पॉइंट कुछ हैं, ठीक है। तो इसके भी मार्क्स इंक्रीज नहीं हुए। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे इसके मार्क्स कितने हैं सेवेंटी नाइन पॉइंट टू फाइव और हो कितने गए हैं इक्यासी पॉइंट कुछ हो गए हैं। तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे one point seven five marks इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे इसके मार्क्स थे, राय स्कोर कितना था छियासी और नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो है वो कितना हो गया इक्यानवे पॉइंट फाइव जीरो, यानी कि कितने मार्क्स इंक्रीज हुए फाइव पॉइंट फाइव जीरो, यानी कि साढ़े पाँच नंबर इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे eighty five point two five और यहाँ पे कितना हो गया eighty nine point eighty nine point five six, तो आप लोग देख पा रहे होंगे four point two five marks इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसका स्कोर था नब्बे, राय स्कोर इक्यानवे पॉइंट सेवन फाइव और नॉर्मलाइज्ड कितना हो गया चौरानवे पॉइंट सिक्स फोर, ठीक है, इक्यानवे से चौरानवे, यानी कि थ्री मार्क्स लगभग इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसका जो राय स्कोर था वो कितना था अठासी पॉइंट सेवन फाइव और हो कितना गया बानवे, तो आप लोग देख पा रहे होंगे चार नंबर लगभग इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे इसके छिहत्तर से कितने हो गए बयासी, यानी कि सिक्स पॉइंट नाइन फोर इसके मार्क्स इंक्रीज हुए, ठीक है, सिक्स पॉइंट नाइन फोर। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे नब्बे पॉइंट टू फाइव थे और ninety four point seven five हो गए, यानी कि फोर पॉइंट फाइव मार्क्स इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसके मार्क्स कितने थे, राय स्कोर पचासी और हो कितना गया eighty nine point seven six, यानी कि four point seven six marks increase हुए, ठीक है।
अगला जो एस्पिरेंट है इसके मार्क्स कितने हैं, अठहत्तर पॉइंट पाँच और हो कितने गए, राय स्कोर अठहत्तर पॉइंट पाँच और नॉर्मलाइज्ड स्कोर कितना है बयासी पॉइंट वन ज़ीरो। तो कितने मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज हुए, चार से कम, लगभग साढ़े तीन मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे इसके मार्क्स कितने हैं, राय स्कोर कितना है सत्तासी पॉइंट सेवन फाइव और नॉर्मलाइज्ड स्कोर कितना हो गया इक्यानवे, यानी कि चार नंबर इसके चार पॉइंट टू फाइव इसके मार्क्स इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है आप लोग देख पा रहे होंगे इसका राय स्कोर कितना है बहत्तर और हो कितना गया अठहत्तर, यानी कि सिक्स नंबर जो है वो इसके इंक्रीज हुए, ठीक है। अगला जो एस्पिरेंट है इसका राय स्कोर कितना है seventy nine point two five और हो कितना गया तिरासी, यानी कि आप इसके चार नंबर, चार से कुछ ज़्यादा नंबर इंक्रीज हुए। तो आप लोग देख पा रहे होंगे किस तरीके से normalisation हुआ। अभी जितने भी स्कोर कार्ड मैंने आपको दिखाए आप लोग देख पा रहे होंगे मैक्सिमम जो मार्क्स इंक्रीज हुआ है वो सात नंबर इंक्रीज हुआ है और मिनिमम कम भी हुआ है और एक नंबर भी आपका इंक्रीज हुआ, पॉइंट में भी इन, मतलब इंक्रीज हुआ। तो मैक्सिमम इतना जितना भी मैंने आपको दिखाया तो इतने मार्क्स आपके इंक्रीज हुए। तो बहुत ज़्यादा यहाँ से इतना तो क्लियर कट पता चल जाता है कि normalisation में बहुत ज़्यादा मार्क्स स्टूडेंट के इंक्रीज़ नहीं हुए। ऐसा नहीं है कि किसी के बीस मार्क्स इंक्रीज़ हो गए हो, पच्चीस मार्क्स, इस तरीके से नहीं हुआ। मैक्सिमम दस से पंद्रह मार्क्स इंक्रीज़ हुए और डिक्रीज़ भी हुए हैं मार्क्स, और मिनिमम एक से दो नंबर बढ़े हैं, ठीक है। तो इस तरीके का normalisation रहा। तो कहीं ना कहीं ये जो final cutoff है उसको डिसाइड करेगा। अब फाइनल जो कट ऑफ है उसको अगर आपको अच्छे तरीके से समझना है तो दो हज़ार बीस का जो फाइनल रिजल्ट आया उसको आप अच्छे तरीके से समझ लो, आपको पता चल जाएगा कि कितनी आपको लीड चाहिए। तो डिटेल में आपके लिए वीडियो आने वाला है बहुत जल्द कि final cutoff कितना क्या जाएगा, सेफ स्कोर आपके लिए कितना रहेगा और कितनी मार्क्स आपकी कट ऑफ बढ़ सकती है। बस मैं आपको यही सजेशन देना चाहता हूँ कि अगर आपके पचासी प्लस मार्क्स हैं, ठीक है, और आपने ऑल स्टेट प्रेफरेंस दिया है, you are category वालों को बता रहा हूँ, बाकी सभी कैटेगरी वाले जो बच्चे हैं वो समझ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पचासी या उससे ऊपर मार्क्स हैं तो आप टीयर टू की प्रिपरेशन अच्छे से करिए। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी वैकेंसी का उलटफेर हो सकता है, वैकेंसी बढ़ घट सकती हैं और उम्मीद है कि वैकेंसी जो है वो बढ़ेंगी। तो टीयर टू को आपको हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि टीयर टू काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और लेटर पे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से काम करना है, क्योंकि लेटर में यू एफ एम के ज़्यादा चांसेस होते हैं और अगर यू एफ एम लग गया तो आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे, आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करिए। देखिए अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अब इतना टाइम आपके पास नहीं, लेकिन हाँ इतना पर्याप्त टाइम है कि अगर अभी से भी आप अच्छे तरीके से सही गाइडेंस में प्रिपरेशन करते हैं तो आराम से इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो सेलेक्टेड चीज़ों पे काम करिए। तो हमारा जो कोर्स है वो इसी में आपकी हेल्प करेगा। जो वीडियोज़ हैं उनसे आपका एक दिन में डाउट क्लियर हो जाएगा देख के कि कैसे आपको ऐसे लिखना है, कैसे लेटर लिखना है, करंट टॉपिक पे, कॉमन टॉपिक पे कैसे लिखेंगे, फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर का प्रारूप क्या होता है, उसके अलावा यू एफ एम से आप कैसे बचेंगे, ठीक है।
और सबसे बड़ी खास बात क्या है कि सत्तर प्लस आपको आर टी आई की कॉपी मिलेंगी। उसके अलावा डेली हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, डेली आपको टॉपिक मिलेगा, डेली आपकी कॉपी चेक होगी, डेली आपको मार्क्स मिलेंगे। अब फ़ायदा कैसे होगा, जैसे फॉर एग्जांपल सौ बच्चे हैं तो सभी को सेम टॉपिक दिया जाता है, तो उसमें से दस से पंद्रह जो बेस्ट कॉपी होती हैं उनको हम ग्रुप पे भी डालते हैं, तो वहाँ से आप ये देख पाओगे कि आपने क्या कमी की और आपको क्या इंप्रूव करना चाहिए। उसके अलावा उस टॉपिक पे जित जिस तरीके से आपको लिखना है उस पर मैं भी आपको वीडियो प्रोवाइड कराता हूँ, तो इससे आप काफ़ी बेहतर सीख पाएंगे। और मुझे लगता है कि जो टाइम है पर्याप्त है आपके पास। तो अगर आपका स्कोर पचासी या उससे ऊपर बनना है, ऑल स्टेट प्रेफरेंस आपने दिया है या उन स्टेट को प्रेफरेंस दिया जहाँ पे कट ऑफ कम है, तो आप टीयर टू को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करिए। लेटर पे बहुत अच्छे तरीके से काम करना है, इस पॉइंट पे आके आपको रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। तो अगर आपको ये कोर्स ज्वाइन करना है तो करना क्या है, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा होगा तो सारी इन्फॉर्मेशन आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।